हेलो दोस्तों, study with concept के इस स्टडी प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है और साथ ही स्वागत है हमारे इस महा-सीरीज में। तो आज से हम घटना चक्र स्टार्ट कर रहे हैं। जैसा कि आप सभी को सर के द्वारा बता दिया गया था कि घटना चक्र का यहाँ पर क्वेश्चन के माध्यम से पूरा करवाया जाएगा घटना चक्र को, और यहाँ पर आपके वो सारे फैक्ट क्लियर हो जाएंगे जो सर के द्वारा economy चलाई जा रही है विथ कॉन्सेप्ट के साथ। तो जो फैक्ट वहाँ पर छूट गए हैं वो सारे फैक्ट यहाँ पर आपके ऐड हो जाएंगे। बाकी साथ में आपका प्रैक्टिस भी हो जाएगा। और जो करंट में जो चीज़ें चल रही हैं, अगर इस क्वेश्चन से संबंधित कोई चीज़, कोई न्यूज़ करंट में है तो उसके एग्जाम्पल को भी यहाँ पर हम समझते हुए चलेंगे कि क्या-क्या, अ, योजनाएं लाई जा रही हैं इस क्षेत्र से संबंधित, क्या-क्या यूज किया जा रहा है कृषि क्षेत्र में। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर अच्छे से देखेंगे। और आप लोगों का इस घटना चक्र के माध्यम से इतना प्रैक्टिस हो जाएगा, इतना प्रैक्टिस हो जाएगा कि आपका कोई भी statepcs हो या upsc हो, अगर आप लोगों ने कंटिन्यू इन सारे वीडियोज़ को फॉलो किए तो कुछ भी आपसे बचेगा नहीं, क्योंकि सर के द्वारा वहाँ पर कॉन्सेप्ट के साथ आपकी mains की तैयारी हो रही है और यहाँ पर आपका बाकायदा pre की तैयारी हो जाएगी। तो आपका कोई भी एग्ज़ाम रुकेगा ही नहीं। अगर आप लोग ये सोच के पढ़ेंगे कि घटना चक्र का पीडीएफ है, मिल जाएगा, हम रट लेंगे, तो रटी हुई चीज़ कभी याद नहीं रहती। और ख़ास तौर पे आप सभी को पता है कि जब हम कोई चीज़ खुद से पढ़ते हैं तो वो चीज़ हमें ज़्यादा दिन तक याद नहीं रहती, लेकिन अगला कोई आपको पढ़ाता है, समझा के पढ़ाता है, तो वो चीज़ें आपको काफ़ी दिन तक याद रहती है। तो अब ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप लोग इस चीज़ को कैसे समझते हैं। बाकी हमारा तो जो काम है हम तो वो करेंगे ही। तो इसी के साथ आते हैं हम अपने इस टॉपिक पे, पहले क्वेश्चन पे आते हैं हम। पहला क्वेश्चन इसमें यह है कि निम्नलिखित में से कौन सा आर्थिक विकास का प्रमुख कारण नहीं है। सबसे पहले तो आपको क्या करना है कि कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले क्वेश्चन को पूरा पढ़ना है, है नहीं है, सत्य असत्य, ठीक है, इन सब चीज़ों पर ध्यान देना है। और आप लोग एक काम करेंगे कि यहाँ पर जो पढ़ाया जा रहा है आप लोग खुद ही वीडियो को स्टॉप करके आप एक पेज रखेंगे और उस पर अपने आप से खुद से सॉल्व करेंगे कि आपने अगर ये ऑप्शन लगाया है तो क्यों लगाया है, उसके बाद आप आंसर को देखेंगे। हालांकि यहाँ पर मैंने आपको आंसर दिखा दिया है जिसको मैं नीचे कर ले रही हूँ। एक काम करती हूँ, मैं इसको, अ, ब्लैक से वो कर दे रही हूँ, आंसर को ब्लैक से कलर कर दे रही हूँ ताकि आप लोगों को आंसर पहले दिखे ना। आप लोग यदि यहाँ पर आंसर देख के लगाएंगे तो फिर उसका कोई मतलब ही नहीं रह जाएगा। जब आप खुद से लगाएंगे गलत हो जाएगा, तब आप सोचेंगे कि हाँ मैं यहाँ पर क्या, क्या मतलब कॉमन सेंस यहाँ पर यूज कर रहा था, क्या सेंस लगा रहा था यहाँ पर कि मेरे क्वेश्चन गलत हो गया, आखिर क्या कारण था, कैसे हुए हैं। तो अगली बार जब आप कोई क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो जो मेथड आपने यहाँ पर अपनाया है वो मेथड ना अपना करके इसमें इस क्वेश्चन के गलत होने के कारण को ढूंढ करके उस नज़रिए से नेक्स्ट क्वेश्चन पर आप सोचना स्टार्ट कर देंगे। तो इसमें दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा कारण, कौन सा आर्थिक विकास का प्रमुख कारण नहीं है।
तो पहला यहाँ पर कि पूंजी का संचय एवं तकनीकी सुधार, बी है जनसंख्या में परिवर्तन, सी है विशेषीकृत क्रियाओं गतिविधियों में श्रम विभाजन और डी है तकनीकविद एवं नौकरशाह। तो आप सभी को पता है कि किसी भी आर्थिक विकास का विकास में पूंजी, जनसंख्या और जो श्रम होता है वो काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। लेकिन जहाँ पर नौकरशाह आ जाएगा तो यहाँ पर यहाँ पर क्या होगा कि धन का जो संचय है, धन हो या पद का संचय है, पद का संचय वह एक विशेष वर्ग तक, एक विशेष वर्ग तक ही सीमित हो जाएगा, तक ही सीमित हो जाएगा। इससे क्या होगा? इससे अमीर गरीब की खाई बढ़ेगी, अमीर गरीब, अमीर गरीब के बीच की खाई गहरी होगी। क्यों? क्योंकि अमीर और अमीर होगा, गरीब और गरीब होगा। जो अमीर लोग होंगे वो सोचेंगे कि हमारे भाई भतीजे यहाँ पर आए, इस पद पे आए बैठे, ठीक है। इससे क्या होगा? भ्रष्टाचार बढ़ेगा, फिर लोगों का शोषण होगा, जो गरीब तबके लोग हैं उनका शोषण होगा। तो जहाँ पर भी नौकरशाही आती है वो आर्थिक विकास का कारण बन ही नहीं सकता। बाकी अगर इसको हम समझें, पूंजी का संचय एवं तकनीकी सुधार, तो आप सभी को पता है तकनीकी से आज हम काफ़ी आगे निकल गए हैं तकनीकी के क्षेत्र में। जैसे, जैसे बिस्किट बनाने वाली, बिस्किट बनाने वाली मशीन, ठीक है, फिर स्वेटर बुनने वाला मशीन, स्वेटर बुनने वाला मशीन, ठीक है, सिलाई मशीन या जहाज़ निर्माण, यानी कोई भी चीज़ हो आयात निर्यात में, जैसे कि मोटर गाड़ियों, वाहनों का भी काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान होता है। फिर आपका सड़क निर्माण, ताकि हम चीज़ों को अच्छे से आयात निर्यात कर सकें। तो ये सारी चीज़ें, ये तकनीकी सुधार और पूंजी का संचय। अगर हम पूंजी का संचय करेंगे तभी तो निवेश करेंगे, तभी तो निवेश करेंगे। और जब निवेश करेंगे तो हमारा जाहिर सी बात है उत्पादन बढ़ेगा। जब हम कृषि के क्षेत्र में ही निवेश कर रहे हैं, पहले क्या है कि कुदाल से आप किसी खेत को कहाँ तक वो करेंगे, फावड़े से, फावड़े की मदद से किसी खेत को कहाँ तक जोतेंगे, तो उसके लिए ट्रैक्टर, ट्रॉली और जो जोतने वाली वो जो पीछे होती है हल टाइप में, आ, उसका प्रयोग कर करके हम काफ़ी उपजाऊ भूमि को बना सकते हैं। काफ़ी दूर तक जो बंजर भूमि है उसको भी हम जोत सकते हैं। तो इस तरीके से तकनीकी का उपयोग करके हम उत्पादन को बढ़ा सकते हैं, यातायात के जो साधन हैं उनको सुगम बना सकते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा डेवलप होगा। और इन सब के लिए चाहिए हमें निवेश। तो जब हम पूंजी का संचय नहीं करेंगे, बेमतलब का खर्चा करेंगे इधर उधर जा करके, तो पूंजी का संचय होगा नहीं। और जब पूंजी का संचय नहीं होगा तो फिर आप अपने बच्चों को शिक्षा कैसे देंगे? क्योंकि आप सभी को पता है कि दिन पर दिन जो शिक्षा है या फिर महंगाई है वो बढ़ती जा रही है। तो अगर आप अपने बच्चों को शिक्षा ही नहीं देंगे तो वो बच्चा सीखेगा क्या?
जब आपके पास पैसा ही नहीं रहेगा, पैसा बचा करके ही नहीं रखेंगे, सपोज कि किसी का तबीयत खराब हो गया आपके फैमिली में, उसको टाइम पे अगर हेल्थ की सुविधाएं ना मिले तो वो तो ऐसे ही बेचारा वो हो जाएगा, कमज़ोर हो जाएगा। और जब वो कमज़ोर हो जाएगा तो कोई काम उससे होगा ही नहीं, चाहे वो आ, किसी भी क्षेत्र में काम करना हो, ठीक है। तो इस तरीके से पूंजी का संचय और तकनीकी सुधार आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। आते हैं फिर जनसंख्या में परिवर्तन, तो बिल्कुल ये भी सही है, क्योंकि यदि जनसंख्या में परिवर्तन नहीं होगा तो जो बूढ़े लोग हैं, बूढ़े जो वृद्ध व्यक्ति हैं, वृद्ध, वो आप सभी को पता है कि हमारे भी बॉडी की एक क्षमता होती है, और जब क्षमता ही नहीं रहेगा कार्य करने का, वो दिन पर दिन बूढ़े होते जाएंगे, उनकी क्षमता लो होती जाएगी, तो वो कैसे कार्य करेंगे। तो आने वाली जो युवा पीढ़ी है वही तो भूमिका निभाएगी नवाचार के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में, यानी तो जो भी हो, ठीक है, अर्ध कुशल, कुशल, ठीक है, इन सारे क्षेत्रों में श्रम में भागीदार तो यही होंगे ना। तो जनसंख्या परिवर्तन भी आर्थिक विकास का प्रमुख कारण है, क्योंकि नई जो हमारी जनरेशन आ रही है वो नई नई तकनीकी का विकास कर रही है, ठीक है। तो इस तरीके से जनसंख्या में परिवर्तन भी आर्थिक विकास का प्रमुख कारण है, ठीक है। विशेषीकृत क्रियाओं, गतिविधियों में श्रम विभाजन, ये भी बिल्कुल सही है। जैसे कि अगर हम श्रम विभाजन की बात करें तो इसके तीन प्रकार होते हैं। हालांकि सर के द्वारा भी ये economy में आप लोगों को अच्छे से समझाया गया होगा, ठीक है। यहाँ पर तो जो दिया है आप इसको पढ़ लेंगे, पहले इसको देख लेते हैं कि ध्यानतव्य है कि आर्थिक विकास के प्रमुख तत्वों में पूंजी का संचय। अच्छा, यहाँ पर तो वो दिया है जिसको हम आर्थिक विकास का कारण मानते हैं, लेकिन क्यों मानते हैं ये आप समझ के पढ़ लेंगे तो आपको रटने की ज़रूरत ही नहीं है। अब बताइए इसमें आपको क्या रटने की ज़रूरत है, आपने कॉमन सेंस लगा लिया, हो गई चीज़ें आपके, हो निकल के आ गया आंसर, ठीक है। तो यहाँ पर वो चीज़ें हैं, तकनीकी सुधार आता है, पूंजी का संचयन आता है, ठीक है, पूंजी का संचयन, जनसंख्या में परिवर्तन, विशेषीकृत श्रम विभाजन, उद्यमशीलता, प्राकृतिक संपदा आदि प्रत्यक्ष योगदान है, परंतु तकनीकीविद एवं नौकरशाही का प्रमुख योगदान नहीं माना जाता है, ठीक है। तो ये आप इसको तो पढ़ ही लेंगे वैसे भी। तो यहाँ पर हम आते हैं, यहाँ पर जो है श्रम विभाजन तो तीन प्रकार में, तीन प्रकार के होते हैं श्रम विभाजन। पहला अगर हम देखें तो होता है कुशल, एक होता है आपका कुशल, फिर होता है आपका अर्धकुशल और अकुशल, अकुशल, ठीक है। कुशल में आप कौन कौन से क्षेत्र के लोग आते हैं, तो जो कुशल होते हैं वो सर्विस सेक्टर में अपनी सेवा देते हैं, सर्विस सेक्टर के लोग आते हैं। अर्धकुशल में जो कारखाने वगैरह में काम करते हैं, विनिर्माण फैक्ट्री, विनिर्माण क्षेत्र में, ठीक है। और जो अकुशल लोग होते हैं वो कृषि क्षेत्र में काम करते हैं, कृषि क्षेत्र में। तो ये आप ध्यान रखेंगे। तो इस तरीके से इसका जो आंसर होगा वो होगा डी। अब है दूसरा कि भारत पाँच ट्रिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था का लक्ष्य कब तक प्राप्त कर लेने का लक्ष्य रखा है, यानी भारत पाँच ट्रिलियन डॉलर वाली अर्थव्यवस्था कब तक बन जाएगा? तो इसमें तो ये फैक्ट है, कोई समझने वाली चीज़ नहीं है। इसका जो आंसर है वो है बी, 2024 तक। फिर है, फिर वही चीज़ है सेम क्वेश्चन कि भारत पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था के लक्ष्य को कब तक प्राप्त करना चाहता है, वही है सेम बी ही है इसका भी आंसर। बाकी इसमें आप पढ़ लेंगे, इसमें तो कोई चीज़ समझने वाली है नहीं। अब सीधा यहाँ पर आते हैं और इस तरीके के जो क्वेश्चन होते हैं वो यूपीपीसीएस के फेवरेट क्वेश्चंस होते हैं। ऐसे क्वेश्चन आपको हर साल में देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर कथन दिया है कि राष्ट्रीय ढांचागत पाइपलाइन एनआईपी सरकार द्वारा वर्ष 2020-30 की अवधि के लिए आरंभ किया गया है, ठीक है, क्योंकि क्योंकि एनआईपी का उद्देश्य सभी को समान ढांचागत सुविधा प्रदान प्राप्त कराना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप ऐसी चीज़ों को बहुत अच्छे से ध्यान देंगे कि सबसे पहले तो आप ये देखेंगे कि सरकार ने इसकी अवधि क्या तय की है, क्योंकि यूपीपीसीएस में फैक्टों पे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है और जो ये यूपीएससी के एग्ज़ाम होते हैं उनमें भी वो चेंजेस इसी में करते हैं, या तो अवधि में करते हैं या फिर वहाँ पर एक दो तीन साल इस तरीके का को, कोई चीज़ दिया हो वहाँ पर, तो इन सारे क्वेश्चनों में ऐसे ही वो लोग चेंजेस कर देते हैं। तो यदि आप लोगों ने ये जो योजना है इसको पढ़ा होगा तो एक तो ये डेट आपको ध्यान में होना होगा, ठीक है, और दूसरी चीज़ ये कि इसका उद्देश्य क्या है। अगर ये दो चीज़ें आपको अच्छे से याद हैं तो इस तरीके के कोई भी क्वेश्चंस आपके गलत नहीं होंगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर ये जो बताया गया है कि वर्ष 2020 और 30 की अवधि के लिए आरंभ किया गया है, तो यहाँ पर ये गलत है, क्योंकि ये है 2020 और ये 2020 से लेकर के 2025 तक की अवधि के लिए, 2025 तक की अवधि के लिए अवधि के लिए तय किया गया है, ठीक है, कि इतनी अवधि के बीच में हमको ये सारी जो सुविधाएं हैं वो सभी को प्रदान करवानी है, प्राप्त करवानी है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ये हो गया गलत, ये जो है हमारा गलत हो गया। फिर आते हैं हम अपने ऑप्शन पर देखते हैं। इस तरीके के क्वेश्चन हम जब भी पढ़ते हैं तो हमको लगता है कि दोनों ही सही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं, अब यहाँ पर दिया ए तथा आर दोनों सत्य हैं, अब तो ये यहीं गलत हो गया, आपको आगे जाने की ज़रूरत ही नहीं है, ये तो आपका यहीं गलत हो गया, आगे जाने की ज़रूरत ही नहीं है।
ए तथा दोनों सत्य हैं, ये भी गलत हो गया आपका। ए सत्य है परंतु आर गलत है, ए गलत है परंतु आर सत्य है। अब आंसर आपका इन्हीं दोनों में से है। तो चलिए सपोज आपको फैक्ट याद नहीं है कि 2020 से 2025 तक इसकी जो लक्ष्य है वो निर्धारित की गई है, ये आपको याद नहीं है, लेकिन ये आपको पता है कि हाँ इसका उद्देश्य जो है वो सही है, ठीक है, इसका जो उद्देश्य है तो वो सही है। तो यहाँ पर आप आर्य को वो क्या बोलते हैं, आर्य को सत्य मानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आर्य गलत है, तो इसके थ्रू आप इसको भी काट सकते हैं, ये आपका आर्य सत्य निकल गया। चलिए आपको उद्देश्य नहीं पता है, फैक्ट पता है केवल, उसकी अवधि पती है, आप पता है आपको कि अवधि कब तक निर्धारित किया गया है, तो उसके थ्रू भी आप पहुंच सकते हैं, क्योंकि अवधि तो वहाँ पर 2020 से लेकर के 2030 तक दिया है, जो कि गलत है। तो ए सत्य यहाँ पर दिया है तो ए सत्य है ही नहीं, तो इस तरीके से ये आपका गलत हो गया। इस तरीके से आपका आंसर निकल के आ गया डी, ये आपका आंसर है डी। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि इसके बीच में क्या चीज़ें दी गई हैं। यहाँ पर जो सॉल्यूशन दिया गया है क्या पता, क्योंकि इनमें से भी क्वेश्चन बन ही जाते हैं। यदि हम देखें तो यहाँ पर दिया है कि राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन पर गठित कार्यदल द्वारा अपनी अंतिम रिपोर्ट प्रस्तुत करने के बाद वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा 19 अप्रैल 2020 को जारी किया गया। तो ध्यान देंगे आप लोग, ये जो योजना है राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन, ये किसके द्वारा जारी किया गया है? तो ये किया गया है वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा। यानी राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन रिपोर्ट वित्त मंत्री, पाइपलाइन से संबंधित रिपोर्ट वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा, ये डेटा पे याद रख लेंगे, 29 अप्रैल 2020 को जारी किया गया है। और फिर यहाँ पर देख लेंगे इसका उद्देश्य क्या है, तो सभी नागरिकों के जीवन की गुणवत्ता में सुधार लाना तथा देश में विश्व स्तरीय अवसंरचना उपलब्ध कराना है, ठीक है। तो ये चीज़ें यही यहाँ पर भी बोल रहा है कि सभी को समान ढांचागत सुविधा, जब ढांचागत सुविधा लोगों को मिलेगा तभी तो जीवन की गुणवत्ता में सुधार आएगा। तो यही सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। फिर आते हैं हम अगले क्वेश्चन पे, कंपनियां प्रौद्योगिकी की मदद से कारोबारी प्रक्रिया की पुनर्रचना कर क्यों करती है? पुनर्रचना क्यों करती है? अब कोई भी कंपनी किसी भी कारोबारी प्रक्रिया की पुनर्रचना क्यों करेगी? क्योंकि उसको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिले। भाई जब उसको लाभ ही नहीं मिलेगा तो उसको क्यों, उसको ज़रूरत क्या है उसको पुनर्रचना करने की, पुनर्निर्मित करने की, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं, ए दिया है कि उपभोक्ताओं की मांग एवं अपेक्षाएं निरंतर बढ़ रही हैं, ठीक है, ठीक है, इसको भी देख सकते हैं, काफ़ी हद तक ये भी सही है।
कम लागत पर उत्पादों और सेवाओं में प्रतिस्पर्धी बढ़त प्राप्त करने हेतु सूचना प्रौद्योगिकी का लाभ उठाया जा रहा है। तो सही बात है, क्योंकि कम लागत पर यदि आपको सेवाएं मिल रही हैं और उससे आपको संतुष्टि मिल रही है कि हाँ सही है, मेरा पैसा भी खर्च हुआ और मैं इस उपभोग से संतुष्ट हूँ। जैसे कोई भी चीज़ है, अगर आप मार्केट से कोई भी सामान खरीद के लेके आते हैं और आपको लगता है कि हाँ सही बजट में, जैसे कि फ्रेंडली कहते हैं ना एक तरीके से, जैसे कि आपका कम पैसा भी खर्च हुआ और आपके मन मुताबिक चीज़ भी मिल गई, तो इस तरीके से तो जाहिर सी बात है उसका डिमांड ज़्यादा बढ़ेगा और जब डिमांड ज़्यादा बढ़ेगा तो औरों की तुलना में आपकी कंपनी आगे निकलेगी, आपके सामान आगे निकलेंगे, तो आप इस तरीके से प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा मिलेगा, क्योंकि आपको देख करके अन्य कंपनियां जो हैं वो भी चाहेंगी कि हम भी इस तरीके की चीज़ें बनाएं जो कि इसको टक्कर दे सके। तो इस तरीके से प्रतिस्पर्धा बढ़त होगा और इस तरीके से इसका लाभ उठाया जा रहा है। ठीक है, अर्थव्यवस्थाओं के विश्वव्यापी उदारीकरण के साथ परिवर्तन की दर तीव्र हो गई है। तो सही बात है, हम भी चाह रहे हैं कि अपनी चीज़ों को, अपनी वस्तुओं को इस तरीके से बनाएं ताकि उसका डिमांड ज़्यादा हो, ज़्यादा से ज़्यादा उसमें परिवर्तन करके उसको और टिकाऊ और मजबूत बनाया जा सके। तो ये भी सही है। तो इस तरीके से ये जो है ये तीनों ही सही हैं, ये तीनों ही सही हैं। देखते हैं इसका आंसर, इसका आंसर डी ही है। यहाँ पर आते हैं, देख लेते हैं सोल्यूशन में क्या दिया है कि वैश्विक अर्थव्यवस्था में विश्वव्यापी उदारीकरण के साथ परिवर्तन की दर तीव्र हो गई है, जिससे उपभोक्ताओं की मांग एवं अपेक्षाएं निरंतर बढ़ रही हैं। बिल्कुल, फलतः कंपनियां प्रौद्योगिकी की मदद से कारोबारी प्रक्रिया की पुनर्रचना कर रही हैं, जिसका लाभ उन्हें कम लागत पर उत्पादों एवं सेवाओं में प्रति प्रतिस्पर्धी बढ़त हासिल करने में मिलती है। अब इस एक लाइन में बहुत सा कॉन्सेप्ट आपका छिपा हुआ है, जिसका लाभ उन्हें कम लागत पर उत्पादों एवं सेवाओं में प्रतिस्पर्धी बढ़त हासिल करने में मिलती है। जैसे कि अगर हम एग्जाम्पल लें, एग्जाम्पल लें तो अभी हाल ही में करंट में चल रहा था तरल नैनो, तरल नैनो यूरिया, तरल नैनो यूरिया। ये क्या है? ये 500 ml वाली, ध्यान रखिएगा आप लोग ये भी फैक्ट, 500 ml वाली एक छोटी सी बॉटल है, एक छोटी बॉटल है जो, जो 50 केजी यूरिया के बराबर है। अब आप देखिए 50 केजी यूरिया अब किसमें, अब ऐसा तो नहीं कि वो ऐसे ही आप बॉटल में रख करके लेके आ जाएंगे 50 केजी यूरिया, तो भाई कट्टे बोरे में ही रख करके लेके आएंगे। लेकिन देखिए उस चीज़ को कैसे एक बोतल में, एक छोटी सी 500 ml वाली एक छोटी सी बोतल में उन्होंने कैसे इसको एडजस्ट कर दिया है। ठीक है, तरल नैनो यूरिया। अब हर कोई चाह रहा है कि हम आ, कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाएं, ठीक है, और हर कोई चाह रहा है कि हम अपना समय यूं ही बर्बाद ना करें, हर किसी को समय बचाने की ज़रूरत पड़ी हुई है।
अब जब ऐसी सुविधाएं कम लागत में किसानों को मिले तो किसान क्यों सोचेंगे, क्यों वो जाएंगे बोरी को लेने। एक तो लाने की समस्या, फिर उसको खेत में जा करके अच्छे से उसको मिला करके फिर खेत, पूरे खेत में चल चल करके उसको वो करने की, हाथ से ऐसे छींटते हैं, वो चीज़ें करने की, ठीक है, काफ़ी समय भी लग जाता है, इस तरीके की चीज़ें उसमें हो जाती हैं। तो किसान, अब जो बड़े-बड़े किसान होंगे उनके पास सुविधाएं ऑलरेडी बहुत सी रहती हैं, ठीक है, तो वो तो लेंगे ही, लेकिन साथ ही यहाँ पर छोटे किसान भी हैं, उन्हें भी इससे फ़ायदा मिलेगा। अगर इसका लाभ को हम देखें, लाभ क्या-क्या हो सकता है, तो देखिए अगर तो एक तो यहाँ पर श्रम की बचत होगी, श्रम की बचत, ठीक है, फिर समय का बचत होगा, समय का बचत, परिवहन लागत, परिवहन लागत कम। अब एक किसान है बेचारा, जब यूरिया लाना होता था तो बेचारा किसी का गाड़ी करके, ऑटो वगैरह करके जाता होगा, लेके आता होगा। अब क्या वो अपने साइकिल से या पैदल भी जाएगा तो भी लेके चला आएगा, एक बॉटल ही तो है हाथ में, ठीक है। फिर ये हो गया आपका। फिर यहाँ पर फसल उत्पादकता में वृद्धि, फसल उत्पादकता में वृद्धि होगी। और सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण बात है इसमें वो ये है कि पारंपरिक यूरिया तो पारंपरिक है ना, पारंपरिक यूरिया, यूरिया का असंतुलित, असंतुलित व, व अंधाधुंध, अंधाधुंध, क्योंकि कभी कभी पता नहीं रहता ना कि कितने यूरिया कितने खेत में जाएगा, तो अंधाधुंध उपयोग हो जाता है उसका। तो अंधाधुंध उपयोग कम करना, करने में भी इससे सहायता मिलेगी। तो इस तरीके से देख, देख सकते हैं आप कि इससे कितना लाभ हो रहा है। साथ ही स्वास्थ्य पर कम प्रभाव पड़ेगा, स्वास्थ्य पर कम प्रभाव पड़ेगा इससे, क्योंकि अब ये एक यूरिया है, उसको 50 केजी का बोरी है, उसको लेकर के आप खेत में अगर आप मारते हैं तो काफ़ी टाइम लग जाएगा उसमें चलना, फिर उसमें उसी के बीच में रहना, फिर उसको हाथ से वो करना, मिलाना, तो ये सारी चीज़ें जो है कि स्वास्थ्य पे इफेक्ट डालती हैं। अब इसका क्या एक बोतल है, उसको आपने अच्छे से मस छिड़कने वाली मशीन में डाला और पत्तियों पर छिड़क दिया, वो पूरे पत्तियों के माध्यम से वो अवशोषण होकर के जड़ में चला जाएगा और इससे काफ़ी अच्छी उत्पादन होगी फसलों में, ठीक है। तो इसे आ, मतलब आने वाले समय में क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि काफ़ी ये हाईलाइट रहा है, तो mains में भी क्वेश्चन बन सकता है, प्लस आपका pre में भी बन सकता है कि कितने एमएल का है, क्या है, कैसे फ़ायदा होगा, ठीक है, ये सारी चीज़ें इसमें। जैसे कि ये तो लाभ तो है, इसका नकारात्मक पक्ष भी आप दिखा सकते हैं, नकारात्मक चुनौती दिखा सकते हैं, चुनौती, चुनौती दिखा सकते हैं कि एक तो श्रम, श्रम पर इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि अब जहाँ पर अब बड़े-बड़े ज़मींदार हैं या कोई किसान है, उसके मान लीजिए कि कोई एकल फैमिली है, ठीक है, उसके यहाँ कोई काम करने वाला नहीं है, खास करके महिलाएं अगर हैं तो खेत में खाद थोड़ी ना जाएंगी छिड़कने, तो वो क्या करती थी कि किसी मजदूर को लगाती थी, तो वो आता था बेचारा अपना दिन भर छिड़कता था, फिर शाम में मजदूरी लेकर के चला जाता। अब बताइए यहाँ पर कौन लगाएगा, एक घंटे के लिए कौन पैसा देगा, वैसे तो पूरा दिन लग जाता था। तो इससे श्रम जो है वो प्रभावित होगा, श्रम प्रभावित। बाकी आप लोग एक दो खुद से यहाँ पर लिख लेंगे। फिर आते हैं अपने को, अगले क्वेश्चन पे। तो यहाँ पर दिया है कि अल्प विकसित अर्थव्यवस्था की सामान्यता विशेषता होती है। अब यहाँ पर आपको देखना है कि अल्प विकसित अर्थव्यवस्था की, की समानता विशेषता होती है, यानी क्या विशेषता होती है। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ और समझ लेते हैं, ये तो उत्पादों का था, यहाँ पर दो चीज़ दिया है, मैं एक ही पर ध्यान दे पाई हूँ। ये उत्पाद था, यहाँ पर सेवाएं भी दिया है, जैसे कि आप बैंकिंग प्रणाली को ले लीजिए, बैंकिंग, अभी बैंकिंग का सर के द्वारा पढ़ाया भी जा रहा है, बैंकिंग प्रणाली ये क्या है कि आपको घर बैठे ही सुविधा दे रही है, आप घर बैठे ही मोबाइल के थ्रू आप आराम से पैसा कहीं से भी मंगा सकते हैं, कहीं भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और इसी को देख देख के, ये कई सारे ऐप ऐसे आ रहे हैं, फ़ोन पे हो गया, सैमसंग पे हो गया, ठीक है, तो इस तरीके के कई सारे ऐप आ गए हैं, तो इससे भी प्रतिस्पर्धा बढ़ ही रहा है और साथ ही लाभ भी मिल रहा है, इसमें भी समय वगैरह बच रहा है। अब इन्हें मतलब अभी पांच क्वेश्चन में इतना ज़्यादा समय लग गया। यहाँ पर फर्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को इसलिए इस तरीके से समझा रही हूँ कि अगर आप नेक्स्ट वीडियो देखें या खुद से क्वेश्चन को सॉल्व करें तो क्या-क्या नज़रिया आपको डेवलप करने, आप कहते हैं ना कि थिंकिंग कैसे बढ़ाएं, तो ये सारी चीज़ें आपके रोज़मर्रा के जीवन में ये सारी घटनाएं घटित होती हैं। तो इस तरीके से ही आप रोज़मर्रा की चीज़ों को यूज करके, सोच करके, खुद को वहाँ पर रख करके अपनी थिंकिंग बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर ज़्यादा समय लग रहा है मैं मानती हूँ, बट इसी वीडियो में लगेगा, अगले वीडियो से हम लोग काफ़ी फास्ट चलेंगे, ठीक है, क्योंकि आप लोग भी इससे काफ़ी कुछ सीख जाएंगे कि आपको सॉल्व कैसे करना है, ऐड कैसे करना है, सोचना कैसे है। तो देखते हैं इसमें, इसमें एक दिया है कि प्रति व्यक्ति निम्न आय, यानी अल्प विकसित अर्थव्यवस्था की विशेषता क्या होती है। तो इसमें एक दिया है प्रति व्यक्ति निम्न आय, दूसरा दिया है पूंजी निर्माण की निम्न दर, तीसरा दिया है निम्न आश्रितता अनुपात और चौथा दिया है तृतीयक क्षेत्र में अधिक कार्यबल शक्ति का होना। नीचे दिए गए कूटों से सही उत्तर चुनिए। अब देखिए यहाँ पर आपको रटने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आप इसको कॉमन सेंस लगा करके भी आंसर को बहुत ही आराम से निकाल ले जाएंगे। और अगर रटते रह जाएं कि हाँ अल्प विकसित अर्थव्यवस्था की ये विशेषता है, ये विशेषता है, निम्न आय है, फिर निम्न दर है, निम्न आश्रितता अनुपात नहीं है, तो ये नहीं है, वो नहीं है, ऐसे करेंगे आप ना तो फिर वो चीज़ें याद नहीं रहेंगी। लेकिन अगर आप समझ के पढ़ते हैं तो इससे रिलेटेड कोई भी आपका क्वेश्चन आता है, चाहे कैसे भी आता है, आप उसको आसा-, आसा-, आराम से सॉल्व कर ले जाएंगे। और इसी तरीके के क्वेश्चन जो है वो यूपीएससी में बनते हैं। और आजकल आप लोग देख रहे हैं कि ukpcs का भी पैटर्न काफ़ी हद तक यूपीएससी की तरफ जा रहा है।
यूपीएससी की तरफ जा रहा है, अगर आप ये सोचिए कि रट करके आप पास हो जाएंगे तो इम्पॉसिबल है। इसलिए आपको एक एक चीज़ इस तरीके से समझ के चलनी है कि आपको दोबारा उस चीज़ को पढ़ने की ज़रूरत ही ना हो। कहते ना कि किसी चीज़ को एक बार में नहीं, दस बार में, बारह बार में याद करो, इतना समय कहाँ है। ऐसे तो अगर किसी एक चीज़ को हम दस बारह बार रटने में ही बैठ जाएंगे कि दस बारह बार पूरे पीडीएफ को रटनी है, ऐसे तो फिर दो साल लग जाएंगे तैयारी में, और ऐसे भी कुछ होने वाला नहीं है, फिर निकलने उकलने वाला नहीं है। इसलिए आप लोग समझ के पढ़िए। तो देखते हैं, तो इसमें देखें अगर तो प्रति व्यक्ति निम्न आय, तो बिल्कुल सही है, क्योंकि प्रति व्यक्ति निम्न आय है तभी तो निवेश नहीं हो रहा है, और जब निवेश ही नहीं हो रहा है तो अल्प विकसित अर्थव्यवस्था विकसित अर्थव्यवस्था कैसे बनेगी, विकासशील अर्थव्यवस्था कैसे बनेगी। फिर है, सॉरी, विकसित अवस्था कैसे बनेगी। फिर है कि पूंजी निर्माण की निम्न दर, अब वही चीज़ यहाँ पर भी आ रहा है, जब पूंजी निर्माण ही नहीं होगा तो आप निवेश कहाँ से करेंगे, निवेश कहाँ से करेंगे। जैसे कि अर्थव्यवस्था के कारण में आप ये सारी चीज़ें भी क्या प्रभावित करती हैं, ऐसे आपको यहाँ पर क्वेश्चन बन जाएगा। जैसे ये है, यहाँ पर देखा कि आर्थिक विकास के प्रमुख कारकों का आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए। तो यहाँ पर ये चीज़ तो आप दिखा देंगे कि हाँ ठीक है, एक तरफ तो आर्थिक विकास हो रहा है, ये ये कारण जिम्मेदार हैं इसके लिए, ये ये कारण भूमिका निभाते हैं, लेकिन आलोचना में आपको दोनों पक्ष दिखाने पड़ते हैं। तो यहाँ पर आपको ये भी दिखाना पड़ रहा है कि अभी भी हम लोग विकसित अर्थव्यवस्था में कन्वर्ट नहीं हुए हैं। क्यों? क्योंकि ये सारी कमियाँ अभी भी हमारे देश में व्याप्त हैं। तो इस तरीके से आप दिखा सकते हैं और निष्कर्ष दे देंगे कि इन सारी चीज़ों में सुधार करने की ज़रूरत है, क्या करना है क्या नहीं करना है, ये आराम से आप उसको बता करके लेके चले जाएंगे, आंसर आपका कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो जब पूंजी निर्माण ही नहीं होगा, पूंजी निर्माण की निम्न दर ही रहेगी तो वो बचत ही नहीं होगा, आपका तो फैमिली का ही खर्च नहीं चल पाएगा, तो इस तरीके से निवेश ही नहीं होगा। तो जब निवेश ही नहीं होगा किसी अर्थव्यवस्था में तो फिर वो ना तो वस्तुओं का उत्पादन होगा, ना ही डिमांड होगा, ना ही हम वैश्विक लेवल पर अपनी वस्तुओं का निर्यात कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हम अल्प अल्प विकसित अर्थव्यवस्था में ही बन करके रह जाएंगे। फिर है कि निम्न आश्रितता अनुपात। अब ये चीज़ यहाँ पर देखिए, निम्न आश्रितता अनुपात नहीं, ये गलत है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर बात कर रहा है आत्मनिर्भर। आत्मनिर्भर, आप जब खुद आत्मनिर्भर हो जाएंगे, खुद आप सक्षम हो जाएंगे काम करने में, आप खुद काम कर रहे हैं, किसी भी आप जॉब में हैं, तो आप किसी पर आश्रित थोड़ी ना है। अभी तो क्या है कि आप लोग स्टूडेंट हैं, आपके मम्मी पापा, आपके भैया जो भी हैं आपको पढ़ाते हैं, आप उन पर आश्रित हैं कि भैया रूम का रेंट देंगे, भैया किताब कॉपी खरीदने के लिए पैसे देंगे, ठीक है, पापा मेरे घर चलाने के लिए पैसे देंगे, पॉकेट मनी नहीं है मेरे पास, ठीक है। तो इस तरीके से आप किसी और पर आश्रित हैं। लेकिन जिस दिन आप लोग खुद आत्मनिर्भर बढ़ जा, बन जाएंगे, खुद जॉब में आप खुद पैसा कमाने लग जाएंगे, तो आप अपने मम्मी पापा अपने भैया को खुद ही पैसे देना स्टार्ट कर देंगे। इस तरीके से आप उन पे आश्रित नहीं रहेंगे। तो इसका मतलब कि निम्न आश्रितता अनुपात, इसका मतलब कि आप आत्मनिर्भर बन रहे हैं। और जब आप आत्मनिर्भर बनेंगे तो आप अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दे सकते हैं, ठीक है। बच्चा अच्छा शिक्षा लेगा, वो अच्छी जगह जॉब करेगा, तो फिर वो निवेश करेगा, बचत होगी ऑब्वियसली, ठीक है। और जब बचत होगी तो वो निवेश करेगा। तो इस तरीके से हमारा जो अल्प विकसित अर्थव्यवस्था है वो अल्प विकसित ना होकर के कब विकसित अर्थव्यवस्था में परिवर्तित हो जाएगा, ये आपको अंदाज़ा ही नहीं है। तो निम्न आश्रितता जो है वो अल्प विकसित अर्थव्यवस्था की विशेषता नहीं है, ये विकसित अर्थव्यवस्था की विशेषता है। तृतीय क्षेत्र में अधिक कार्यबल शक्ति का होना। अब देखिए, अब यहाँ पर चलो, यहाँ पर प्रथम नहीं दिया है, द्वितीय नहीं दिया है, लेकिन तृतीय तो दिया है, और इसमें अधिक कार्यबल शक्ति तो है, काम तो कर रहे हैं वो, तो इससे भी तो उत्पादन बढ़ ही रहा है ना, तो इससे भी उत्पादन हमारा बढ़ रहा है, धीरे धीरे हमारा उत्पादन बढ़ेगा, डिमांड होगा, ठीक है, वैश्विक लेवल पर हमारी चीज़ें जाएंगी, वहाँ से पैसे आएंगे, फिर हम निवेश करेंगे, फिर हमारा उत्पादन बढ़ेगा। तो ये जो तृतीय क्षेत्र के मान लीजिए किसान ही हैं, तृतीय क्षेत्र में ये काम कर रहे हैं, तो ये पैसा कमा रहे हैं, इनके वस्तुओं का जब डिमांड होगा और इनका जो आय इनकम होगा तो उससे क्या करेंगे, अपने बच्चों को पढ़ाएंगे। तो ये जो तृतीयक वाले हैं, ऐसा तो है नहीं कि किसान का बेटा किसान ही होता है, किसान का बेटा आईएएस, PCS, इंजीनियर, डॉक्टर हर एक पद पर जा रहा है। तो किसान भले ही तृतीय क्षेत्र में काम कर रहा है, लेकिन अपने बेटे को प्रथम क्षेत्र में काम करने के लायक तो बना रहा है ना। तो ये चीज़ भी हमारे विकसित अर्थव्यवस्था की विशेषता है, ना कि अल्प विकसित अर्थव्यवस्था की विशेषता है। तो अब देखते हैं इसमें, यहाँ पर चलिए आप तीन निकाल दीजिए, अगर तीन को हम एलिमिनेट करते हैं, ठीक है, अब हमारा बचा एक तथा दो, डी एक तथा चार। अब इसमें हम देखते हैं तृतीय क्षेत्र भी नहीं है, तो चार को देखिए आपका आंसर आ गया। आंसर देखते हैं हम ए, एक और दो, बाकी ये रटने की ज़रूरत नहीं है, एक बार ऐसे नज़र से आप निकाल लेंगे, ठीक है। फिर है कि निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं भारतीय अर्थव्यवस्था को विकासशील श्रेणी में दर्शाती हैं। अब जो आपने पिछला क्वेश्चन अभी ये सॉल्व किया छठे नंबर का, अब वही चीज़ यहाँ पर आ गया है, तो इसको हम देखते हैं। यहाँ पर दिया है, यहाँ पर ध्यान देना आप लोग, विकासशील श्रेणी को दर्शाती हैं। यहाँ पर दिया है कि कृषि मुख्य व्यवसाय, तो सही बात है, कृषि मुख्य व्यवसाय व्यवसाय होता है। अभी हम देखेंगे एलिमिनेट के थ्रू इसको निकालेंगे। प्रच्छन्न बेरोजगारी, मानव पूंजी के निम्न गुणवत्ता, प्रोटीन का प्रति व्यक्ति सेवन का उच्च होना। अब देखिए आपको, चलिए ये तीनों ऑप्शन पता नहीं है, लेकिन यहाँ से आप कॉमन सेंस लगा सकते हैं, लगा ये सकते हैं यहाँ से कि किसी को भी अगर प्रोटीन का, प्रोटीन युक्त पोषण युक्त भोजन मिलेगा तो कैसे मिलेगा, क्यों मिलेगा, क्योंकि आय बढ़िया है, आय उसका बढ़िया है तो उसको पोषण युक्त भोजन मिल रहा है, पोषण युक्त भोजन मिल रहा है। अब जब पोषण युक्त भोजन उसको मिल रहा है तो वो क्या कर रहा है, उसकी स्वास्थ्य बढ़िया है, और जब स्वास्थ्य बढ़िया रहेगा तो शिक्षा बढ़िया मिलेगी उसको, शिक्षा में अच्छा परफॉर्मेंस कर परफॉर्मेंस कर पाएगा। क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि एक दिन पढ़ने गया बेचारा फिर चार दिन सो गया आके तबीयत खराब है उसका। भाई जब अच्छा उसको भोजन मिलेगा तो उसके स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं भी नहीं आएंगी। अब जब स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं नहीं आएंगी तो रेगुलर अपना क्लास है, रेगुलर अपनी पढ़ाई को जारी रखेगा। इस तरीके से शिक्षा उसका बढ़िया होगा, शिक्षा बढ़िया होगा तो रोजगार मिलेगा, रोजगार मिलेगा तो आय इनकम होगा, आय बढ़ेगा तो वो निवेश करेगा, निवेश करेगा तो उत्पादन बढ़ेगा, ठीक है, उत्पादन बढ़ेगा। और इस तरीके से उत्पादन जब बढ़ेगा तो उसको लाभ होगा, और जब लाभ होगा तो फिर वो अपनी अगली सॉरी फिर लाभ जब मिलेगा तो वो अपने बच्चे को अपने बच्चे को अच्छा शिक्षा देगा, अच्छा शिक्षा देगा, बच्चा अच्छा शिक्षा लेगा तो फिर वो क्या करेगा, वो भी रोजगार में जाएगा, फिर उस वो भी अपने बच्चे को, इस तरीके से ये जो सर्किल है वो चलती रहेगी, ये गरीबी के दुष्चक्र से ऐसे ही निकल जाएगा, ठीक है। और इस तरीके से उत्पादन हो गया, वैश्विक लेवल पर वस्तुओं का डिमांड होगा, वैश्विक स्तर पर भेजेगा, और धीरे धीरे करके उसकी कई पीढ़ियाँ सुधर जाएंगी, ठीक है। तो ये किसी देश के विकसित अर्थव्यवस्था को दर्शा रहा है, ना कि विकासशील अर्थव्यवस्था को। तो यदि हम चार को देखें तो इसमें चार को आप काट दीजिए। अब बचा हमारा एक दो तीन, एक ऑप्शन तो हमारा निकल गया। कृषि मुख्य व्यवसाय होता है, तो बिल्कुल सही है, ज़्यादातर लोग यहाँ पर कृषि में ही होते हैं, क्योंकि कृषि से धीरे धीरे करके इनकम होगी, आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो धीरे धीरे ये जो विकासशील अर्थव्यवस्था है विकसित श्रेणी में जाएंगी। तो अभी तो ये कृषि में ही हमारे यहाँ पे अभी भी ज़्यादातर लोग कृषि में ही हैं, ठीक है। प्रचंड बेरोजगारी, अब मान लीजिए कि कोई एक खेत है, उसमें चाहे चार लोग काम करें या पांच लोग काम करें, वो उत्पादन तो जितना उसका होना होगा उतना ही होगा, ठीक है। तो आपको पता ही है कि अभी भी ऐसे गांव में कई लोग हैं जो कि बेचारा पिता जो है खेतों में काम करता है, बच्चे कुछ नहीं करते, घूमते रहते हैं, कभी कभी जा कर के खेत में काम कर देते। तो क्या इससे उत्पादन पे कोई इफेक्ट पड़ेगा? नहीं पड़ता है। बेरोजगारी की दर अभी भी बहुत है भारत में, तो ये बच्चे क्या करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया। और मानव पूंजी की निम्न गुणवत्ता बिल्कुल सही है, क्योंकि जब आय ही नहीं बढ़ेगा, आय ही नहीं बढ़ेगा तो स्वास्थ्य संबंधी, स्वास्थ्य जो संबंधित समस्याएं आएंगी, और जब स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं आएंगी तो शिक्षा ही नहीं मिलेगा उसको, आय कम है तो शिक्षा तो वैसे ही नहीं मिल रहा उसको, ठीक है, शिक्षा ही नहीं, और जब शिक्षा ही नहीं तो रोजगार कहाँ से उसको मिलेगा, रोजगार ही नहीं, और जब रोजगार ही नहीं तो फिर उत्पादन कहाँ से होगा, उत्पादन नहीं तो फिर निवेश कहाँ से होगा, और जब निवेश नहीं तो वैश्विक स्तर पर प्रतिस्पर्धा कैसे हम करेंगे, फिर वैश्विक स्तर पर हमारी चीज़ें जाएंगी कैसे, और जब वैश्विक स्तर पर ही कुछ हम वैश्विक स्तर को छोड़ो अपने भारत के अंदर ही हम कंपटीशन नहीं कर पा रहे हैं तो फिर वो अर्थव्यवस्था विकासशील अर्थव्यवस्था की श्रेणी में कैसे जाए, सॉरी विकसित अर्थव्यवस्था की श्रेणी में कैसे जाएगी, वो तो विकासशील अर्थव्यवस्था की श्रेणी में ही रहेगी, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा आंसर होगा एक, दो और तीन। बाकी यहाँ पर इसको आप एक बार देख लेंगे, सॉरी इसका आंसर आपको दिखा देते हैं एक बार, इसका आंसर है डी। अब है कि भारतीय अर्थव्यवस्था वर्णित की जा सकती है, तो अभी हमने देखा एक विकासशील अर्थव्यवस्था के रूप में वर्णित की जा सकती है, क्यों की जा सकती है, तो ये आप यहाँ पर देख ही सकते हैं। फिर है कि मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ है, तो ये तो आप सभी को पता ही होगा कि जहाँ पर सार्वजनिक क्षेत्र और निजी क्षेत्र दोनों ही विद्यमान हो, साथ साथ निजी क्षेत्र भी विद्यमान हो, उसी को कहते हैं हम मिश्रित अर्थव्यवस्था, ठीक है। फिर यहाँ पर है कि भारतीय अर्थव्यवस्था है, तो अभी हमने देखा मिश्रित अर्थव्यवस्था है, बाकी इसमें से आप पढ़ लेंगे। जैसे कि यहाँ पर दिया है, अगर हम देखें कि समाजवादी अर्थव्यवस्था में आर्थिक शक्तियों का केंद्रीकरण सरकार के हाथ में होता है, अतः संसाधनों पर राज्य का स्वामित्व होता है। तो एक तो क्वेश्चन आपका ये बन गया, ठीक है, कि समाजवादी अर्थव्यवस्था क्या होता है, ठीक है। फिर अगर हम दूसरे क्वेश्चन को देखें तो दूसरा क्वेश्चन ये बन रहा है कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में बाजार को नियंत्रित करने में सरकार की कोई खास सक्रिय भूमिका नहीं होती है तथा उत्पादन के साधनों पर निजी स्वामित्व होता है। तो ये भी आपका एक क्वेश्चन बन गया, ठीक है। और ये क्वेश्चन जो है, ये दोनों क्वेश्चन ये यूपीएससी में पूछा गया है और उसमें क्या किया है कि पूंजीवादी के जगह समाजवादी रख दिया है और समाजवादी के जगह पूंजीवादी रख दिया है, सेंटेंस को चेंज कर दिया है। तो इस तरीके के ही क्वेश्चंस बनते हैं, आप इसको एक बार देख लेंगे। फिर अगला है गांधीवादी, अगला है गांधीवादी समाजवादी अर्थव्यवस्था उत्पादन के संसाधनों के विकेंद्रीकरण पर आधारित है, अतः इस आर्थिक प्रणाली में स्वरोजगार एवं आत्मनिर्भरता पर बल देते हुए कुटीर उद्योगों को बढ़ावा दिया जाता है, जिससे सामाजिक न्याय की स्थापना की जा सके। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर भी आपका ये क्वेश्चन बन गया।
यहाँ पर भी आपका एक क्वेश्चन बन गया। तो ये ऐसे आप क्वेश्चन को भी अपने कॉपी में बना लेंगे। आगे आते हैं, मिश्रित अर्थव्यवस्था का तात्पर्य है, इसका आंसर मैं खोल दिया मैंने। तो अभी हमने देखा निजी और सार्वजनिक दोनों की है। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था का प्रमुख लक्षण है? अभी हमने देखा मिश्रित अर्थव्यवस्था का। भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ है तो सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र के दोनों का सह अस्तित्व है। भारत में किस तरह की अर्थव्यवस्था है, ये देखिए कई बार पूछा है, ऐसे इस, इस क्वेश्चन को तो ऐसे ही करते जा रहे हैं हम लोग, क्योंकि इसमें तो कोई समझ वाली चीज़ है नहीं। यह सत्य होगा कि भारत को परिभाषित किया जाए, इसमें ए ऑप्शन है एक खाद्य की कमी वाली अर्थव्यवस्था के रूप में, ठीक है, काफ़ी हद तक ठीक है ये भी, बट देखते हैं कि सबसे बेस्ट आंसर क्या है इसमें। फिर एक श्रम अधिक वाली अर्थव्यवस्था के रूप में, ये भी सही है। एक व्यापार अधिक वाली अर्थव्यवस्था के रूप में तो नहीं, ये हम नहीं सकते, जब हम इतना ज़्यादा हमारे पास व्यापार ही नहीं हो रहा है कि हम क्या है कि अर्थ इसके व्यापार में ज़्यादा से ज़्यादा भागीदारी निभा सके। फिर है एक पूंजी अधिक वाली अर्थव्यवस्था के रूप में, पूंजी हमारे पास ज़्यादा है ही नहीं, इसलिए ज़्यादा हम निवेश नहीं कर पाते किसी चीज़ में। जैसे कि अगर हम देखें तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर हम जीरो पॉइंट सेवन जीडीपी का जीडीपी का खर्च करते हैं, जिससे अभी क्या है कि हमारी जो तकनीकी है, नवाचार है, वो पिछड़ा हुआ है। व्यापार अधिक, अगर व्यापार आधिक्य ही होता हमारे पास तो हम यूक्रेन से यूक्रेन से गेहूं क्यों आयात करवाते, ऑयल क्यों आयात करवाते, ऊर्जा क्षेत्र में हम चीज़ों को क्यों आयात करवाते, तो ऐसा भी नहीं है हमारा, ठीक है। एक खाद्य कमी और ये हो सकता है थोड़ा बहुत, लेकिन एक श्रम आधिक्य वाली अर्थव्यवस्था के रूप में हम भारत को परिभाषित कर सकते हैं। अब यहाँ पर जैसे देखें कि भारत में जनसंख्या की अधिकता के कारण, जनसंख्या की अधिकता के कारण ही ऐसा कहा गया है कि भारत जो है एक श्रम आधिक्य वाली अर्थव्यवस्था है, ठीक है। तो इसका आप एक बार देख लेंगे, इसका आंसर है बी। निम्नलिखित में से क्या सही ढंग से समझा, समझ, समझाता है कि भारत अल्प विकसित अर्थव्यवस्था है? अब जो हम लोगों ने ऊपर सॉल्व किया ना क्वेश्चन, वही क्वेश्चन यहाँ पर भी है, इसको समझते हैं। कह रहा है कि निम्नलिखित में से क्या सही ढंग से समझाता है कि भारत अल्प विकसित अर्थव्यवस्था है? आय का असमान वितरण। अब यहाँ पर हम देखते हैं आय का असमान वितरण, उच्च निर्भरता दर, राष्ट्रीय आय में वृद्धि की धीमी दर, बैंक व वित्तीय क्षेत्र में परिवर्तन। तो हमको अभी ये तीनों नहीं पता कि ये तीनों क्या है, बट इतना पता है कि बैंक और वित्तीय क्षेत्र में अगर परिवर्तन होगा तो क्यों होगा? क्योंकि हमारी अर्थव्यवस्था भी क्या विकसित अर्थव्यवस्था के रूप में जा रही है, अल्प विकसित अर्थव्यवस्था होगी ही नहीं। तो इस तरीके से अगर आप चार को एलिमिनेट करते तो उपरोक्त तो सभी तो वैसे भी नहीं होगा, तो इसका आंसर हो गया ई, जैसे कि दिया है यहाँ पर ई। बाकी इसको आप एक, एक बार देख लेंगे। फिर भारतीय अर्थव्यवस्था की विशेषता है, तो देखते हैं। ए दिया, पहला है कृषि की प्रधानता, उद्योग की प्रधानता, न्यून प्रति व्यक्ति आय और बृहद बेरोजगारी, ठीक है।
तो यहाँ पर देखिए इसमें और इसमें विवाद है। क्यों? क्योंकि अगर कृषि की प्रधानता होगी तो उद्योग की प्रधानता का कोई गुंजाइश ही नहीं है। अगर उद्योग की प्रधानता होगी तो हम बाहर से चीज़ों को क्यों क्यों आयात करवाते? तो दो को काटिए, दो को अगर हम एलिमिनेट करते हैं दो, तो हमारा आंसर निकल के आ गया डी, एक, तीन और चार। वैसे आपको पता ही होगा कि कृषि की प्रधानता हमारे देश में है और चूंकि हमारा जो भारतीय अर्थव्यवस्था है वो अल्प विकसित अर्थव्यवस्था है तो न्यून प्रति व्यक्ति आय भी है और बृहद स्तर पर बेरोजगारी भी है। अभी आप डाटा देखे ही हैं कि कितने प्रतिशत की बेरोजगारी है हमारे देश में, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो गया डी। इसमें आते हैं देश की वृद्धि में निम्न में से कौन सा अनार्थिक तत्व है? ए सामाजिक व्यवहार, बी प्राकृतिक संसाधन, सी शक्ति संसाधन और डी पूंजी संसाधन। तो प्राकृतिक संसाधन भी हमारे देश की वृद्धि को दर्शाता है, पूंजी संसाधन भी और शक्ति संसाधन भी, लेकिन सामाजिक व्यवहार इसमें कोई भूमिका नहीं निभाता। तो इस तरीके से हमारा आंसर हो गया ए। आगे आते हैं, भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है? तो अभी हमने देखा तो वो है विकासशील, ठीक है। यहाँ पर अल्प विकसित भी दिया है लेकिन विकासशील यहाँ पर दिया है, तो सबसे बेस्ट आंसर हमारा होगा विकासशील। निम्न में से कौन आर्थिक सुधारों के द्वितीय प्रजनन में सरकार द्वारा चिन्हित किए गए हैं का भाग नहीं है? अब यहाँ पर भी कॉमन सेंस ही लगाना, जब आर्थिक सुधार करना है हमें तो फिर यहाँ पर न्याय प्रणाली की क्या ज़रूरत है? तेल के क्षेत्र में सुधार कीजिए ताकि हमको बाहर से तेल आयात ना करवाना पड़ जाए। सार्वजनिक क्षेत्र में सुधार कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा निजीकरण ना हो। शासकीय एवं सार्वजनिक संस्थाएं जो हैं, जो काम कर रही हैं, उनमें सुधार कीजिए ताकि भ्रष्टाचार ना हो, ठीक है। तो इसमें आंसर हो गया आपका सी। सी। विकास का भारतीय मॉडल किसमें, किसके हितों की सुरक्षा करता है? ए व्यक्ति, बी राज्य, सी व्यक्ति और राज्य दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो उपयुक्त में से कोई तो होगा नहीं, इसमें दोनों का, दोनों के हितों की सुरक्षा करता है। इसका आंसर है सी। यहाँ पर देखिए, भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था के स्वरूप को अपनाया गया है। मिश्रित अर्थव्यवस्था के तहत सार्वजनिक एवं निजी दोनों क्षेत्रों के, दोनों क्षेत्रों के देश के विकास कार्यक्रमों में भागीदारी होती है। सार्वजनिक क्षेत्र का प्रशासन जहां राज्य करता है, वहीं निजी क्षेत्र का प्रशासन व्यक्ति के हाथ में होता है। इस प्रकार विकास का भारतीय मॉडल राज्य एवं व्यक्ति दोनों के हितों की रक्षा करता है। तो ये एक बार आप परिभाषा इसका देख लेंगे, ठीक है। तो इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और इसी तरीके से आप लोग प्रैक्टिस कीजिए, सोच समझ के कीजिए ताकि आपको बार-बार चीज़ों को रटना ना पड़े। बाकी हम देखेंगे अगले वीडियो में राष्ट्रीय आय से संबंधित क्विज को। तो इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।